जय हिंद साथियों। तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 जिसके रिटन एग्जामिनेशन अभी चल रहे हैं, बहुत सारे लोगों के एग्ज़ाम हो गए होंगे, बहुत सारे लोगों का एग्ज़ाम अभी नहीं हुआ होगा, अभी इसके एग्ज़ाम चल रहे हैं, किंतु अभी से इसके फिजिकल का शेड्यूल और रिजल्ट के शेड्यूल का नोटिस वायरल होने स्टार्ट हो गए। अभी एक नोटिस आया है, बहुत सारे लोग इस नोटिस के बारे में पूछ रहे हैं। इस नोटिस में फुल शेड्यूल दिया गया है, इसके ज्वाइनिंग तक का और फाइनल रिजल्ट तक का इसमें जो है शेड्यूल दिया गया है। तो क्या ये रियल है या फिर कितना ये सही है? देखिए, मैं ये नहीं कहूँगा कि ये हंड्रेड परसेंट फेक है, क्योंकि जब कोई भर्ती आती है तो उसका पहले से शेड्यूल तय होता है कि हाँ किस समय पर क्या करना है, किंतु ज़रूरी नहीं है कि वो उसी शेड्यूल पर अपना सब कुछ करें, उसी शेड्यूल पर वो अपना प्रोसेस कंप्लीट कर लें। जो शेड्यूल होता है उससे तो बहुत डिले होता है, किंतु शेड्यूल क्या है वो मैं बता देता हूँ। और ये नोटिस रियल है या फिर फेक, इसके बारे में तो मैं नहीं कहूँगा, किंतु ये रियल भी हो सकता है, किंतु ज़रूरी नहीं है कि एसएससी उसी शेड्यूल पर अपना काम करे। और देखिए, ऐसे नोटिस आते रहते हैं, कोई रियल होता है कोई फेक होता है, किंतु आपको खुद से तैयार होना पड़ेगा। अगर आपके एग्जाम अच्छे गए हैं तो आप अपनी फिजिकल की तैयारी करते रहिए, क्योंकि फिजिकल में ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। आपने सीपीयू में भी देखा ज़्यादा टाइम इन्होंने नहीं दिया था, तो सीपीयू में कितना टाइम मिला था, इसमें कितना मिल सकता है, उन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे का जो कुछ भी अपडेट होगा इसके फिजिकल से रिलेटेड फाइनल रिजल्ट तक हम आपको अपडेट देंगे, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी यहाँ पर देखिए, इसके रिजल्ट डेट के बारे में यहाँ पर बताया गया है। आपको पता होगा कि इसका जो एग्जाम चल रहा है वो 14 नवंबर से लेकर यहाँ पर 3 दिसंबर तक इसके एग्ज़ाम चलेंगे। और यहाँ पर रिजल्ट इन्होंने बताया है कि रिजल्ट इसका जो डिक्लेयर हो जाएगा वो 10 बारह 2023 को डिक्लेयर हो जाएगा, अर्थात एग्ज़ाम होने के केवल सात दिन बाद क्या इसका रिजल्ट आ सकता है। आप लोग खुद सोचिए कि सात दिन बाद रिजल्ट कैसे आ सकता है। सात दिन तक तो केवल आंसर की ही जारी हो पाती है, तो ये रिजल्ट कहाँ से जारी करेंगे। देखिए, तीन दिसंबर तक आपका एग्ज़ाम चलेगा, उसके बाद उम्मीद है कि ये सात या फिर आठ दिसंबर तक आपके आंसर की जारी कर देंगे। सात या आठ दिसंबर तक आपके आंसर की जारी हो जाएगी। उसके क्या एक से दो दिन बाद रिजल्ट आएगा, ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पर देखिए इन्होंने बताया है, किंतु ये टेंटेटिव है, आगे पीछे होता रहता है। ये एसएससी को शेड्यूल भेजा गया है कि इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप अपना काम कीजिए। और टोटल इन्होंने बताया है कि नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ कैंडिडेट इसमें सेलेक्ट होंगे फिजिकल के लिए, अर्थात केवल बारह गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि दिल्ली पुलिस यहाँ पर जो शेड्यूल किया गया है, देख सकते हैं ये जो शेड्यूल भेजा जाएगा एसएससी को वो ग्यारह बारह को भेज दिया जाएगा एसएससी के पास। बाकी यहाँ पर SSC provide data biometric of all shortlisted candidate, क्योंकि आपको पता होगा कि दिल्ली पुलिस जो है वो फिजिकल कराती है, बाकी एग्जाम एसएससी कराती है। तो एसएससी जो अपना डेटा दिल्ली पुलिस को देगी फिजिकल वाला वो 12 दिसंबर तक देगी। उसके बाद इन्होंने बताया है कि एसएससी will provide link, अर्थात जो आपके फिजिकल के एडमिट कार्ड का लिंक आएगा, जो एडमिट कार्ड आएगा फिजिकल वाला वो उन्नीस बारह को आ जाएगा। उसके बाद इन्होंने कहा है कि फिजिकल जो स्टार्ट हो जाएगा वो बाईस बारह दो से चार एक दो हज़ार चौबीस तक चलेंगी। तो क्या 22 बारह से इसके फिजिकल स्टार्ट हो सकते हैं? 22 दिसंबर से फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे, ये रियल है या फिर फेक है? देखिए 22 दिसंबर तक तो पॉसिबल नहीं है, किंतु हाँ उससे हो सकता है एक महीने बाद स्टार्ट हो जाए, किंतु ये जल्दी ही करेंगे। अर्थात एग्जाम होने के एक मंथ बाद आप ये समझिए कि आपका रिजल्ट आएगा, उसके एक मंथ बाद आप ये समझिए कि आपके फिजिकल स्टार्ट हो जाएंगे। किंतु ये शेड्यूल जो है वो गलत है, पूरी तरीके से गलत है। उनका अपना शेड्यूल हो सकता है, किंतु इस शेड्यूल तक सब कुछ कराना संभव नहीं है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इन्होंने फाइनल जो ज्वाइनिंग दी है वो 20 तक सभी की ज्वाइनिंग हो जाएगी। फाइनल रिजल्ट इन्होंने बताया है कि 12 को जारी हो जाएगा। तो देखिए ऐसा तो पॉसिबल नहीं है, बहुत ही कम उम्मीद है। हो सकता है देखिए दिसंबर में है तो उम्मीद है कि जनवरी के लास्ट तक हो सकता है कि आपका फिजिकल ये कंडक्ट करा ले। बाकी इतना भी जल्दी नहीं कराएंगे कि एग्जाम होने के सात दिन बाद ही आपका रिजल्ट आ जाए, उसके दस दिन बाद ही आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाए, तो ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। यहाँ पर मैं सीपीओ का बता देता हूँ, इसी को आपको टारगेट करके चलना है। देखिए सीपीओ में यहाँ पर जो फॉर्म स्टार्ट हुए थे, यहाँ पर मैं बता देता हूँ उनका एग्जाम। देखिए एग्जाम जो हुआ था वो तीन से पाँच अक्टूबर के बीच हुआ था। उसके बाद यहाँ पर देखिए इनका जो आंसर की आया था वो सात अक्टूबर को जारी हुआ था। और यहाँ पर रिजल्ट जो आया था, देखिए आंसर की आने के पंद्रह दिन बाद इसका लगभग रिजल्ट जारी हो गया था आंसर की आने के बाद। उसके बाद इनका जो यहाँ पर फिजिकल स्टार्ट हो गया है वो यहाँ पर देखिए रिजल्ट आने के लगभग लगभग पंद्रह दिन बाद इनका जो है वो फिजिकल स्टार्ट हो गया है। पंद्रह दिन नहीं, आप ये कह सकते हैं कि बीस दिन बाद इसका फिजिकल स्टार्ट हो गया। तो आप भी यही समझ सकते हैं कि अगर तीन दिसंबर तक आपका जो है एग्जाम समाप्त होगा तो इससे हो सकता है बीस दिन बाद या फिर एक महीने बाद आपका रिजल्ट जारी हो जाए, उससे बीस से पच्चीस दिन बाद आपका जो है वो फिजिकल स्टार्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप ये उम्मीद कर सकते हैं कि जनवरी लास्ट या फिर जनवरी के मिड तक आपके फिजिकल भी हो सकते हैं। वैसे देखिए जुलाई तक तो उन्हें फिक्स है, इनकी ज्वाइनिंग देंगे ही, बाकी इतना जल्दी हो सकता है कि ये ज्वाइनिंग ना दे पाए। चलिए बाकी आगे का जो कुछ भी अपडेट आएगा इन्फॉर्म कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए जय हिंद।